अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, बेटा आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी first year Urdu Lahore board group number one का paper. Objective part already upload हो चुका है, आपको चैनल पे मिल जाएगा। जिन स्टूडेंट्स का सेकंड टाइम पेपर है वो फर्स्ट टाइम वालों का बहुत अच्छे से देख के जाएंगे, यही क्वेश्चन आपके पेपर में रिपीट किए जा सकते हैं। टोटल हमारे पास 80 मार्क्स का ये पेपर है और इसको अटैम्प्ट करने के लिए दो घंटे चालीस मिनट का टाइम दिया जाता है। सबसे पहला हिस्सा अव्वल है, जिसमें सबसे क्वेश्चन नंबर टू में हमारे पास अशार की तशरीह करनी है जो कि नज़म से पूछे गए हैं। शायर का नाम भी लिखना है और नज़म का उन्वान भी लिखना है। शायर का नाम एक नंबर का, जबकि उन्वान भी एक नंबर का होगा और आठ नंबर की तशरीह होगी। उसके बाद जो बे पार्ट है वो गज़ल की तशरीह होगी, उसमें सिर्फ शायर का नाम बताना होगा आप लोगों ने और ये टोटल नौ नंबर की इसकी तशरीह बन जाएगी। टोटल दस दस नंबर की आपकी दोनों तशरीहें बन जाएंगी। उसके बाद आ जाएँ हिस्सा दोम की तरफ। क्वेश्चन नंबर थ्री है हमारे पास, उसमें क्या करना है हम लोगों ने सियाक सबाक लिखना है। हमारे पास दो पैराग्राफ दिए गए होंगे, किसी एक पैरा का मुसन्निफ़ का नाम भी लिखना है, सबक का उन्वान भी लिखना है। तीन नंबर का आपका सियाक सबाक होगा, एक नंबर का जो है मुसन्निफ़ का नाम और एक जो है सबक का नाम होगा और दस नंबर की आपकी तशरीह होगी। जो है पैराग्राफ कौन कौन से हैं वो स्क्रीन पे चल रहे होंगे, आप लोग रीड कर सकते हैं। उसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर है हमारे पास, जो कि ख़ुलासा है। किसी दो असबाक का ख़ुलासा दिया होगा और आप लोगों ने एक सबक का ख़ुलासा लिखना है, एक नंबर मुसन्निफ़ के नाम का, जबकि नौ नंबर आपके बाकी ख़ुलासे के होंगे। नेक्स्ट है हमारे पास क्वेश्चन नंबर फाइव, जिसमें नज़म का जो है आप लोगों ने ख़ुलासा लिखना है और टोटल ये आप लोगों के पास पाँच नंबर का होगा और इसमें कोई चॉइस नहीं दी जाएगी। उसके बाद नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सिक्स, जिसमें आप लोगों के पास मुकालमा दिया गया होगा और टोटल दस नंबर का होगा। उसके बाद आ जाएं क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ। क्वेश्चन नंबर सेवन जो है हमारे पास, उसमें हमारे पास रसीद दी गई होगी जो कि टोटल दस नंबर की होगी। और लास्ट क्वेश्चन होगा क्वेश्चन नंबर एट, जिसमें इबारत की तखलीस करनी होगी और आइए आप लोगों के पास दस नंबर की होगी। दो नंबर होगा कि आपने इसको एक मुनासिब उन्वान देना है और आठ नंबर बाकी इसकी तखलीस के होंगे। इसके अलावा कोई भी क्वेश्चन आप लोग कमेंट सेक्शन में भी पूछ सकते हैं। All the best students for your exams. अल्लाह हाफिज़।